Aapki recipe Aapke naam se episode 1 में आप सभी का स्वागत है। आज का ये वीडियो बहुत स्पेशल है क्योंकि इस वीडियो में हम शेयर कर रहे हैं आपके साथ में 3 रेसिपीज और इन्हें बनाया है आप ही में से किसी ने। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी का शुक्रिया अदा करना चाहूँगी हमें ढेर सारा प्यार देने के लिए। और दूसरा, अगर आप में से भी कोई और अपनी रेसिपीज़ के वीडियोस हमें भेजना चाहें तो भेज सकते हैं। आपकी भेजी गई रेसिपी के वीडियो पर 100K होते ही आपको मिलेगा एक ज़बरदस्त सरप्राइज़, जिसका अनाउंसमेंट बहुत जल्दी ही हम अपने चैनल पर करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं अपनी पहली रेसिपी से।
हेलो, मैं हूं पूजा और मैं पेशे से एक टीचर हूं। मैं Nish Shreyaa ग्रुप से बहुत लंबे समय से जुड़ी हुई हूं। मुझे ये ग्रुप बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि इसकी सारी रेसिपीज़ जो मैंने अब तक ट्राई करी है वो कभी भी फेल नहीं हुई है। और जब मुझे मालूम चला कि Nish Shreyaa ग्रुप ने Aapki Recipe Aapke naam se एक कॉन्टेस्ट रखा है तो मुझे बहुत खुशी हुई इस चैनल का हिस्सा बनने में। आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसी रेसिपी जो दिखने में तो आपके घर के सामान से ही बनेगी, लेकिन उसका जो टेस्ट होगा वो बहुत ही अच्छा होगा। हुआ यूँ कि हमारे घर कुछ गेस्ट आए और उन्होंने पकौड़ी और धनिए की चटनी की डिमांड करी। क्योंकि उस टाइम मेरे पास धनिए की क्वांटिटी काफ़ी कम थी और मूली के पत्ते जो विंटर्स में इजीली अवेलेबल होते हैं वो आराम से मेरे पास घर पे रखे हुए थे। तो मैंने धनिए जो मेरे पास कम क्वांटिटी में था वो, मूली के पत्ते, कुछ मैंने पुदीना डाला, धनिया और अदरक, हरी मिर्च और नींबू का रस डाल के मैंने उनको ग्राइंड करके mooli ke patton ki chutney बनाई। और आप यकीन मानिए, जब मैंने ये mooli ke patton ki chutney guest को सर्व की तो उन्हें यकीन ही नहीं हुआ कि ये mooli ke patton ki chutney है, क्योंकि जो इसमें धनिए का flavor था वो तो एज it is ही आ रहा था। तो प्लीज़ इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। धनिया, फिर मैंने इसमें डाला कुछ पुदीना, 2 हरी मिर्च, ये अदरक का जो मैंने ऑलरेडी टुकड़ों में कर रखा, नमक और जीरा, और ये मूली के पत्ते, आधा चम्मच नींबू का रस। धनिया की चटनी बनके तैयार है। इसका कलर देखिए आप कितनी, और ये आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए। देखिए बहुत ही टेस्टी धनिया की चटनी बनके तैयार है।
हेलो, मेरा नाम विजया और मैं 65 साल की हूँ। मैं रिटायर्ड टीचर हूँ और ख़ुद का स्कूल चलाती हूँ। मैंने यूट्यूब पे cooking के बहुत चैनल देखे, पर मुझे Nish Shreyaa ग्रुप के चैनल्स में सबसे अच्छी चीज़ ये लगती है कि इनकी रेसिपीज़ ओरिजिनल हैं, हेल्दी हैं और मैंने जितनी भी रेसिपीज़ अभी तक बनाई हैं वो सभी आसानी से मुझसे बन गई और आज तक कोई रेसिपी ख़राब नहीं हुई। इसलिए मैं इनके चैनल पर अपनी फेवरेट रेसिपी का वीडियो भेज रही हूँ। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आएगी। हमने ये 1 कप बाजरा लिया है, जिसको हमने पहले से ही धो करके साफ करके रखा हुआ है। अब हम इसे दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। और इसमें हम पानी डाल करके और इसको इसके ऊपर जो गंदगी होगी, बाजरे की जो कचरा सा होता है, उसको निकालेंगे। ये देखिए, बाजरे का ऊपर का जो छिलका होता है वो ऊपर आ गया। इसे अब छान लेंगे। अब ऊपर ऊपर का छान लिया और इसी तरह से एक बार और पानी डाल के इसे दोबारा से छान लेंगे।
इसको हम हटा देते हैं, ये जो बचा है इसको हम हटा देते हैं। ये पानी भी हम काम में लेंगे इसमें राबड़ी बनाने में, इसको हम फेंकेंगे नहीं। इसमें हम ये दही डाल देते हैं। इसको हम प्रेशर कुकर में डाल देंगे।
ये छना हुआ पानी भी हम डाल देंगे।
अब इसमें हम 4-5 कप के करीब हम इसमें पानी डाल देते हैं। मतलब पूरा दही और पानी सब मिला करके हमारा 5 कप के करीब हो जाता है।
अब इस राबड़ी को बनाने के लिए हम इसे गैस पर रख देते हैं और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो दही फटने का डर रहता है। इसको मीडियम हाई गैस पर रखें। अब हम इसको लगातार चलाते रहेंगे। जब इसमें उबाल आ जाएगा तब हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने स्वादानुसार डाल सकते हैं।
अब इसको हम पकाते रहें। जब हम देखें कि हाँ इसमें मतलब ये पकने वाला हो गया है, तब हम इसको गैस को सिम कर देंगे और इस पर प्रेशर कुकर पर हम ढक्कन लगा देंगे और ढक्कन लगा करके इसे पकने देंगे। और जब एक सीटी आने का हो जाएगा कि एक सीटी आ गई है, फिर हम गैस को बंद कर देंगे। जब इसकी बिल्कुल गैस रिलीज़ हो जाएगी उसके बाद में हम इसका ढक्कन खोलेंगे। लीजिए, राबड़ी बन करके तैयार है। इसे गर्मा गर्म सर्व करें। राबड़ी सर्दियों के मौसम में बहुत फ़ायदेमंद होती है। मैं एक और रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ये गजक तिल और गुड़ की नॉर्मल बर्फ़ी नहीं है, बल्कि बहुत ही अलग तरह से बनाई गई है और मुझे उम्मीद है आप सभी को ज़रूर पसंद आएगी। तो हम ले रहे हैं 2 कप तिल। इन्हें मैं 2-3 मिनट के लिए भून लूँगी। तिल को हमें हल्के ही भूनना है, ज़्यादा भूनने से तिल में कड़वापन आ जाता है। अब तिल भुन गए हैं, इन्हें हम कढ़ाई से निकाल लेंगे और इसी कढ़ाई में 1.75 कप गुड़ लेंगे और साथ में 1/4 कप पानी डालेंगे और गुड़ को पिघला लेंगे। फिर गुड़ को चलाते हुए पकाएंगे। अब इसमें उबाल आ गया है तो इसमें अब हम 1/4 कप घी डाल देंगे ताकि गजक सॉफ्ट बने। अब थोड़ी देर बाद जब चाशनी गाढ़ी होने लगे तब चाशनी को चेक कर लें। इसके लिए हम एक बाउल में पानी लेंगे और चाशनी की 2-3 ड्रॉप डाल करके देखेंगे। फिर हाथ में ये ड्रॉप लेके देखेंगे, ये ड्रॉप सॉफ्ट नहीं होनी चाहिए। तो अब ये सॉफ्ट है, इसलिए चाशनी को और पकाएंगे। अब चाशनी को एक बार और चेक कर लेंगे। तो देखिए ये ड्रॉप अब कड़क हो गई है और जैसे ही इन्हें हाथ से तोड़ के देखेंगे तो इससे टूटने की आवाज़ आएगी और गैस को बंद कर दें। अब इसमें हम तिल को मिला दें।
तो अब चलिए किचन स्लैब पर अपन अच्छे से घी लगा लें और उस पर ये मिक्सचर डालें और बेलन पर भी घी लगा लें। इसे हम बेलन से पतला बेल लें और बेलने के बाद इसे आधे घंटे के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दें। आधे घंटे के बाद इसके छोटे छोटे टुकड़े करके इसे ग्राइंडर जार में डालें और इसे ग्राइंड कर लें। फिर इस मिक्सचर को जिसमें गजक जमाएं उसमें घी लगाकर फैला लें और हाथ से दबाएं। ऊपर से इसमें थोड़ा ड्राई फ्रूट भी लगा दें। और थोड़ी देर बाद जब गजक सेट हो जाए तब इसके पीस कट कर लें। ये देखिए कितने सॉफ्ट गजक बनी है, देखने में और खाने में ये बहुत ही अच्छी है।
अरे वाह, कमाल की हैं तीनों रेसिपीज और बहुत ही अच्छे से बनाई भी हैं। Thank you Pooja ji, thank you Vijay ji, आपने हमारे साथ अपनी cooking स्किल्स और बहुत ही यूनिक रेसिपीज शेयर की। हमारे व्यूअर्स को भी डेफिनेटली आपकी रेसिपीज बहुत पसंद आई होंगी। तो ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहें और इस वीडियो के 100K views होते ही आपको मिलेगा Nish Shreyaa ग्रुप की तरफ से एक बहुत ज़बरदस्त सरप्राइज, जिसका अनाउंसमेंट हम अपने चैनल पर इस वीडियो के 100K होते ही करेंगे। तो चलिए फटाफट अपनी और रेसिपीज हमें भेजिए Aapki Recipe Aapke Naam Se एपिसोड 2 के लिए। और ये वीडियो अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें और अपने फीडबैक हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पोस्ट करें। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अगली बार, और तब तक के लिए ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। For more updates subscribe to our channel, click the video links and enjoy watching the videos.